सभी दोस्तों का YouTube channel Edupharmacy में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Ovaa Shield टैबलेट के बारे में। तो चलिए वीडियो हम शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, इस दवा में तीन कंटेन है। पहला है एसिटाइल सिस्टीन जो कि 600 mg पर है। दूसरा कंटेन है एस्टाजेंथिन जो कि 4 mg पर है। और लास्ट Clomifene इस दवा में 50 mg पर होता है। यहाँ एक स्ट्रिप आपको पूरी कॉस्ट करेगी सिक्स हंड्रेड फोर्टी एट रुपीज़। इस दवा को शील्ड हेल्थ केयर द्वारा मार्केटेड किया जाता है। तो चलिए एक एक कर हम इस मेडिसिन की विशेषताएं जान लेते हैं। तो दोस्तों, Ovaa Shield दवा का उपयोग ओव्यूलेटरी डिसऑर्डर की वजह से महिला बांझपन या जिसे हम Female Infertility भी कहते हैं उसके इलाज के लिए किया जाता है। यह दवा शरीर में हार्मोन को संतुलन बनाए रखने में मदद करती है, जिसके वजह से प्रेगनेंसी को सफल बनाया जा सके। महिला बांझपन एक ऐसी समस्या है जिसमें महिला यौन संबंध करने पर भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाती है। इसी समस्या में यह दवा डॉक्टर द्वारा रिकमेंड की जाती है ताकि प्रेगनेंसी को सफल बनाया जा सके। जिन महिलाओं को पीसीओएस की समस्या है, जिसे हम पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम भी कहते हैं, उन्हें कंसीव करने में यह दवा मदद करती है हेल्दी एग के प्रोडक्शन को बढ़ाकर। इस दवा के कुछ साइड इफेक्ट भी हैं जो कि हर कंडीशन में नहीं होते हैं, माइनर कंडीशन में होते हैं, जैसे कि सिर दर्द, नौसिया, पेट में डिस्कम्फर्ट महसूस होना या ब्लड विजन जैसी समस्या हो सकती है। अगर आपको यहाँ प्रॉब्लम या इसके अलावा अन्य प्रॉब्लम देखने को मिल रही हो तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिएगा। इस दवा के जो नॉर्मल डोज रिकमेंड किए जाते हैं उसके बारे में भी हम आपको इंफॉर्मेशन दे देते हैं। तो दोस्तों, इस दवा को पीरियड्स के तीसरे दिन से स्टार्ट करना होता है। पैक में जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको पीरियड्स के तीसरे दिन से दवा को लेने की सलाह दी गई है। तो इसमें जो थर्ड डे है उसमें आप देख सकते हैं दो एरो बने हुए हैं, तो वो दोनों ही मेडिसिन को आपको एक ही दिन में लेना होगा। पाँच दिनों तक आपको दो दो मेडिसिन लेना है, दोनों ही जो अलग अलग रंग की दिख रही है। साथ ही आपको छठवें दिन से एक एक दवा को प्रतिदिन सेवन करना होगा। और ये टोटल इसके जो डोज हैं सत्ताईस दिन के अप्रोक्स चलते हैं। और काफ़ी सारे हमारे दोस्त यहाँ भी पूछते हैं कि Ovaa Shield और Ovaa Shield DS दोनों ही दवा में अंतर क्या है। तो दोस्तों, एक बेसिक सा ही डिफरेंस है, दोनों ही दवा में कंटेंट कार्य सेम है, लेकिन एक छोटा सा डिफरेंस है जो कि है Clomifene का। जैसे कि जो Ovaa Shield जिसका हम आज रिव्यू कर रहे हैं उसमें Clomifene 50 mg पर है और साथ ही जो Ovaa Shield DS दवा है उसमें Clomifene जस्ट डबल हो जाता है, मतलब 100 mg पर हो जाता है। इसलिए आपको दवा के लास्ट में DS लिखा हुआ मिल जाता है। और दोस्तों, अगर आपकी पहले से कोई दवाइयाँ चल रही हो या कोई प्रॉब्लम हो तो उस बारे में आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बता दीजिएगा। और साथ ही इस दवा को आप तभी सेवन कीजिएगा जब आपके डॉक्टर इसे लेने की सलाह देते हों। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह रोजाना दवाइयों से जुड़ी जानकारी प्राप्त करने के लिए आप अपने YouTube channel Edupharmacy को Subscribe कर सकते हैं। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।